नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Sameer Pathshala में। दोस्तों, जब हम History को पढ़ते हैं तो कुछ हमें इस तरह की dates लिखी दिखाई देती हैं, जैसे कि 500 ईसा पूर्व या फिर अठारह ईसवी। अगर मैं इंग्लिश में इसे कहूं तो 500 BC और 1857 AD। History को समय के हिसाब से दो भागों में बांटा गया है, जैसे कि ईसा के जन्म से पहले और ईसा के जन्म के बाद। ईसा के जन्म के पहले के समय को हम बिफोर क्राइस्ट के नाम से जानते हैं, जिसे हम हिंदी में ईसा पूर्व कहते हैं। AD का मतलब है एनो डोमिनाए, ये समय ईसा के जन्म के बाद का है। AD वर्ड को लेटिन लैंग्वेज से लिया गया है, जिसका मतलब है हमारे ईश्वर का वर्ष। जो लोग क्रिश्चियनिटी में बिलीव नहीं करते हैं वो लोग BC को BCE के नाम से जानते हैं, इसका मतलब है बिफोर कॉमन इरा, और AD को CE के नाम से जानते हैं, कॉमन इरा, जिसको कॉमन इरा मीन्स जिसको सब जानते हैं, और BCE before common era, right. जो लोग क्रिश्चियनिटी में बिलीव करते हैं वो BC और AD जानते हैं, जो क्रिश्चियनिटी में बिलीव नहीं करते हैं वो BCE और CDE के नाम से जानते हैं। आइए मैं इसे आपको इसको टाइमलाइन से समझा देता हूं। मैंने ये एक यहां पर टाइमलाइन ड्रॉ की और इस जगह पर हमारे ईसा का जन्म हुआ। यहां पर ईसा के जन्म से पहले मान लो 500 BC, 1000 BC, 1500 BC, 20 2000 BC, और इसके बाद 500 AD, 1000 AD, 1500 AD, 2020 AD। इसका मतलब है दोस्तों कि यहाँ पर ये 500 है तो ये ईसा के जन्म के पहले का है। अगर हम इसे लिखेंगे तो हम इसे लिखेंगे 500 ईसा पूर्व, यानी कि 500 वर्ष ईसा से जन्म, ईसा के जन्म से पहले, और इसे लिखेंगे AD मतलब ईसा के जन्म के बाद, यानी कॉमन इरा। तो अभी हमारा क्या चल रहा है, 2020 AD, राइट। अब मैं इसके आपको ऑर्डर को समझा देता हूं। BC या फिर BCE को हम डिसेंडिंग ऑर्डर में देखते हैं,
जैसे कि 500 BC या BCE के पहले 501 यानी 501 BC या BCE आता है, यानी कि ये अपनी निगेटिव साइड में चलता है। अब बात करते हैं दोस्तों AD और CE की, जो असेंडिंग ऑर्डर में चलता है, जैसे कि 2019 के बाद 2020 आया। I hope दोस्तों ये वीडियो आपको ये डेट समझने में हेल्प करेगी। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।